Hello everyone, so in this video lecture what we all are going to talk about? We all are going to talk about maths very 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 important questions for all exams. Maths के हम कुछ ऐसे क्वेश्चंस देखेंगे, उनकी शॉर्ट ट्रिक्स देखेंगे जो हम सॉल्व कर सकते हैं और वे क्वेश्चंस सारे एग्जाम के लिए हमारे लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। So let's see first one. First question क्या कह रहा है आपका? तीन नंबरों का, थ्री नंबर्स का औसत है आपके पास 155, मतलब थ्री नंबर का सम आपके पास 155 है। जो बिगेस्ट नंबर है वो है आपका 180 और जो दूसरा नंबर है, जो दो दूसरे दो नंबर हैं उनमें 25 का डिफरेंस है। बिगेस्ट नंबर आपका 180 हो गया, 180, और बाकी के जो दो नंबर हैं इनमें माइनस ट्वेंटी फाइव है, 25 का डिफरेंस है। आपको स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है। Okay, you have to find what smallest number. So देखिए, हमें पता है three into one fifty five is equals to four sixty five. तो सारे तीन डिजिटों का सम, ये तो औसत है उनका, एवरेज है। तो तीन डिजिट का अगर हम उन तीनों डिजिट का सम निकालेंगे तो हमारे पास वो फोर सिक्सटी फाइव आएगा। कैसे? Three into one fifty five करके हमारे पास सम आए, आया, आंसर आया फोर सिक्सटी फाइव। तो ये तीनों डिजिट्स का आपका सम है। हमें कहा गया है हमारे पास जो एक नंबर हमें 180 दिया हुआ है, 180, और ये जो दो नंबर हैं हमारे 180 सबसे बड़ा है और ये जो दो नंबर हैं इनमें माइनस ट्वेंटी फाइव, पच्चीस का डिफरेंस है। सो हम क्या करते हैं, 465 में से 180 माइनस कर लेते हैं, तो ये आ गया हमारे पास 285। तो जो अदर टू डिजिट हैं, ये जो बाकी की डिजिट हैं ये हैं दोनों मिला के 285। अगर हम इन दोनों का सम करते हैं तो वो हमारे पास 285 आएगा। ओके, अब 285 में से 25 माइनस कर देते हैं, 285 माइनस पच्चीस, दो सौ साठ हमारे पास आया है। 260 को 2 से डिवाइड करेंगे, 2 से इसलिए डिवाइड करेंगे क्योंकि हमें दो डिजिट निकालनी है। 260 को 2 से डिवाइड करेंगे 130 आएगा। तो हमारे पास तीन नंबर हो गए हैं 130, 155, 180। 130 हमारा पहला नंबर हो गया, 130 में 25 प्लस करेंगे दूसरा नंबर आया 155 और तीसरा नंबर हमें ऑलरेडी ही गिवन था 180। हमने क्या किया, 155 से 3 की इंटू करी, आंसर जो आया हमारा वो तीनों डिजिट्स का सम था। तीनों डिजिट के सम को 180 से माइनस करा, हमारे पास 285 आया। 285 में से माइनस ट्वेंटी फाइव करा, हमारे पास 260 आया। 260 को 2 से डिवाइड करा, 2 से डिवाइड करने के बाद हमारे पास एक नंबर आ गया, इस नंबर में 25 प्लस के 155 आ गया और ये 180। तो स्मॉलेस्ट नंबर आपको यहाँ पे कौन सा दिख रहा है, 180 आपका यहाँ पे स्मॉलेस्ट नंबर है। Let's move to question number two. Question number two कह रहा है दस लड़के, दस लड़के और सोलह मैन, दस लड़के हैं और सोलह आदमी हैं, वो किसी वर्क को नौ दिन में करते हैं, पर सोलह आदमी और चार लड़के उस वर्क को दस दिन में करते हैं।
उस वर्क को दस दिन में करते हैं, लड़के कम हो गए। ओके, तो कितना रेशियो है मैन और बॉयज़ का रेशियो हमें निकालना है। देखें तो नाइन इंटू टेन और नाइन इंटू सिक्सटीन, ये हमने क्यों करा? देखिए हम देख रहे थे दस बॉयज़ एक वर्क को नौ दिन में, दस लड़के और सोलह मैन एक वर्क को नौ दिन में कर रहे हैं, तो दस इंटू नौ और सोलह इंटू नौ हमारे पास नब्बे और एक सौ चौवालीस बॉयज़ आ गया, नब्बे बॉयज़ एक सौ चौवालीस मैन। अब नेक्स्ट जो आया सोलह आदमी और चार लड़के उस वर्क को दस दिन में करना है, तो सोलह इंटू दस और चार इंटू दस, एक सौ साठ और चालीस आ गया। तो नब्बे boys plus one forty four man equal हैं एक सौ साठ मैन प्लस फोर्टी बॉयज़, ये हमारी इक्वल है। ये हमारी एक इक्वेशन आप मान लीजिए, इक्वेशन आपकी ये बन गई है, ये इसके इक्वल है। ये इसके इक्वल क्यों है मैम? अब बच्चों एक दिन का फ़र्क है, हमें क्या करना है, हमें रेशियो निकालना है, तो उस रेशियो के लिए हम उस एक दिन का फ़र्क काउंट नहीं कर रहे हैं। हमने बस ये जो दोनों थे इनको इनके नंबर से मल्टीप्लाई करा, इन दोनों को इन दोनों के नंबर से मल्टीप्लाई करा, दोनों इक्वेशन इक्वल में रख ली। एंड नाउ अब नब्बे boys minus forty boys, boys वहाँ से इधर आ गए, मैन इधर से इधर चले गए, तो हमारे पास पचास लड़के और सोलह आदमी आए। तो अब पचास और सोलह और पचास को रेशियो में रखेंगे, रेशियो आपके पास पच्चीस रेशियो आठ आएगा। ये आप ऐसे रखेंगे, ये उल्टा रखा हुआ है यहाँ पे, पचास अपॉन सोलह। जब इसको डिवाइड करेंगे यू विल गेट पच्चीस रेशियो आठ, तो आपका रेशियो आ जाएगा पच्चीस रेशियो आठ, मतलब पच्चीस लड़के और आठ आदमी, पच्चीस लड़के और आठ आदमी। Let's move to third question which is very important for your exam. Third question आपका है x square minus four x plus one आपका शून्य है। X square minus four x plus one आपका शून्य है, तो x square plus one upon x square क्या होगा? X square plus one upon x square क्या होगा? देखिए हम क्या करते हैं, हम इसको कुछ इस फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं, इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। इसको किस फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं, x plus one upon x की फॉर्म में। तो देखिए हमें क्या गिवन है, x square minus four x plus x plus one upon x is equals to zero हमने रखा। यहाँ पे हमने लेट कर लिया है, यहाँ पे हमने नीचे एक एक्स रख लिया है इसको डिवाइड करने के लिए। Now x minus four plus one upon x is equals to zero, x plus one upon x is equals to zero minus four, x plus one upon x आपके पास क्या आ गया, फोर आ गया। X plus one upon x आपके पास आ गया फोर। तो अब आपको x square plus one upon x square निकालना है, तो आप क्या करेंगे, आप फोर का स्क्वायर कर देंगे। जो x plus one upon x का आंसर आया है फोर, हम इसका स्क्वायर कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें हर एक्स का स्क्वायर हो रहा है, एक्स का स्क्वायर हो रहा है, तो इसका भी स्क्वायर कर देंगे। फोर का स्क्वायर हमारे पास आएगा क्या, सोलह।
उसके स्क्वायर में से दो माइनस कर देंगे। स्क्वायर में से दो माइनस कर देंगे तो फोर का स्क्वायर माइनस दो, सोलह माइनस दो आपके पास आंसर आया चौदह तो x square plus one upon x square का आपका आंसर होगा चौदह। Your answer will be fourteen. Okay, next question. Next question में आपको कहा गया है क्या, tan thirty degree minus sin thirty degree किसके इक्वल है? Tan thirty degree minus sin thirty degree किसके इक्वल है? तो देखिए tan थर्टी डिग्री की हमारे पास वैल्यू हमें पता है क्या होती है, one upon under root three, और सिन थर्टी डिग्री की हमारी वैल्यू होती है minus one, one, sin thirty degree होती है वन अपॉन टू, बीच में माइनस का साइन है। तो अब इन दोनों को अगर हम सॉल्व करते हैं तो अंडर रूट थ्री और टू एल सी एम लेंगे, एल सी एम आएगा टू अंडर रूट थ्री, ऊपर क्या करेंगे अब अंडर रूट थ्री, तो यहाँ आ जाएगा माइनस अंडर रूट थ्री और यहाँ आ जाएगा टू। इस तरह से आपका क्वेश्चन सॉल्व। ये आपका यहीं रुक जाएगा, ये आपका यहीं रुक जाएगा। इन दोनों की वैल्यू पता थी, इन दोनों की वैल्यूज़ का एलसीएम लिया एंड आफ्टर गेटिंग एलसीएम हमने इनको सॉल्व कर दिया। आफ्टर गेटिंग एलसीएम हमने इनको सॉल्व कर दिया। हम्म? आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ में आपको कहा गया है कि x plus one upon three आपको थ्री दिया हुआ है, तो x four plus one upon x four आपका कितना होगा? X four plus one upon x four आपका कितना होगा? आप इसको किस फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे? हम इसको x plus one upon x square की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। X plus one upon x square की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। जैसे हमने इस वाले क्वेश्चन में x plus one upon x की फॉर्म में कन्वर्ट किया था x square plus one upon x square निकालने के लिए, तो इस वाले क्वेश्चन में हम x plus one upon x square की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे x four plus one upon x four निकालने के लिए। So let's see the answer. X square plus one upon x square की फॉर्म में हम इसको कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखिए x plus one upon x हमारा थ्री है, x plus one upon x हमारा थ्री है, तो हम क्या करते हैं इसको x square plus one upon x square में निकालना है। और मैं आपको यहाँ बता चुकी हूँ अगर हमें x plus one upon x कोई वैल्यू दे रखी होती है तो उसको x square plus one upon x square में निकालने के लिए क्या करते हैं, जो आंसर आया है उसका स्क्वायर करके माइनस टू कर देते हैं। तो इसमें भी हमारा आंसर क्या है, x plus one upon x का थ्री, तो थ्री स्क्वायर माइनस टू कर देंगे, थ्री का square nine minus two seven, तो x square plus one upon x square आपके पास आ गया सात। X square plus one upon x square आपके पास आ गया सात। अब आप क्या करेंगे, इस पूरे का स्क्वायर कर देंगे, इस पूरे का स्क्वायर कर देंगे, तो एक्स स्क्वायर एक्स फोर हो गया प्लस वन स्क्वायर वन हो गया plus x square x four हो गया, यहाँ स्क्वायर है। नेक्स्ट सेवन का स्क्वायर करेंगे फोर्टी नाइन आएगा। अब ये आने के बाद इसमें से माइनस टू कर देंगे तो फोर्टी सेवन आंसर आ जाएगा, फोर्टी सेवन आंसर आ जाएगा। सिर्फ हमने पहले ये निकाला और फिर हमने उससे ये निकाल लिया, हमारा क्वेश्चन हो गया सॉल्व, हमारा क्वेश्चन हो गया सॉल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six. Question number six क्या है?
आपने किसी चीज़ को बेचा पाँच सौ चालीस रुपये में और आपको दस परसेंट का उसे बेचने में नुकसान हुआ। तो कितनी मनी में आप उसको बेचोगे कि आपको दस परसेंट का प्रॉफिट हो? पाँच सौ चालीस में अगर हम उस चीज़ को बेचते हैं, दस परसेंट का नुकसान होगा तो कितने रुपए में बेचे कि दस परसेंट का प्रॉफिट हो? टोटल मनी हम जानते हैं हमारे पास है सौ परसेंट। टोटल मनी हम जानते हैं हमारे पास है सौ परसेंट। प्रॉफिट अगर हमें चाहिए, प्रॉफिट हमारे पास कितना होगा? Hundred minus ten percent profit होगा, सौ माइनस दस परसेंट प्रॉफिट होगा, क्योंकि दस का तो लॉस हो रहा है, नब्बे परसेंट हमारे पास प्रॉफिट होगा। तो पाँच सौ चालीस में की अपॉन नब्बे into hundred into one hundred ten upon hundred. तो देखिए हम क्या करा हमने यहाँ पे, कैसे निकाला हमने, एक सिंपल सा फॉर्मूला है ये। जो मनी दी हुई थी पाँच सौ चालीस, उसमें अपॉन हमने प्रॉफिट रखा, हंड्रेड से उसकी इंटू करी, टोटल मनी जो थी हमारे पास उससे इंटू करी। अब ये बाकी का कहाँ से आया, ये बाकी का इतना कहाँ से आया? हमने सौ में ये दस परसेंट प्लस किया, सौ में ये दस परसेंट प्लस किया, एक सौ दस आया, अपॉन में सौ रखा और जब इसको सॉल्व करेंगे छः सौ साठ हमारा आंसर होगा, छः सौ साठ हमारा आंसर होगा। ओके, तो हमें इसके करने के लिए एक छोटा सा हमने सिंपल फॉर्मूला लिया। हमने टोटल मनी देखी, प्रॉफिट कितना होगा, हमने ये देखा प्रॉफिट कितना हो सकता है हमारे पास, और फिर हमने इस फॉर्मूले से इसको सॉल्व करा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि P plus Q into forty percent इसके इक्वल है P minus Q into sixty percent के। सो P और Q आपकी क्या हैं, P और Q आपकी क्या है? देखिए क्या कहा है, P plus Q forty percent है, P minus Q sixty percent है। तो हम क्या करते हैं, फोर्टी परसेंट, फोर्टी और सिक्सटी दोनों एक ही वैल्यूज़ हैं, फोर्टी और सिक्सटी दोनों एक ही वैल्यू हैं। तो क्या करते हैं, फोर्टी और सिक्सटी को एक साथ लिख लेते हैं। फोर्टी अपॉन सिक्सटी हमारे पास टू अपॉन थ्री परसेंट आया, टू अपॉन थ्री परसेंटाइल आया। अब देखिए इधर, इधर हमारे पास टू अपॉन थ्री क्यों आया, टू अपॉन थ्री परसेंट, तो ये टू किसका है, फोर्टी का, तो two into P plus Q, three किसका है, सिक्सटी का, तो three into P minus Q, इन दोनों को इनकी इनकी जगह पहुंचा दिया। अब ये हो गया two P plus two Q, ये हो गया three P minus three Q. Solve करेंगे आएगा five P is equals to Q, क्या आया, five P is equals to Q. अब इससे क्यू की वैल्यू भी निकालेंगे। मैं एक बार बता देती हूँ, ये दोनों सेम थी, आपने ये दोनों नंबर्स थे, इन दोनों को एक ऊपर नीचे रखा फ्रैक्शन में, आपके पास इनका आंसर आया two upon three, two upon three हमने इन्हें निकाला, टू अपॉन थ्री परसेंटाइल, फिर इनको इनकी इनकी जगह पहुँचा दिया इंटू में, इनको इनकी इनकी जगह पहुँचा दिया इंटू में। ओके, अब फिर हमारे पास अब बचा है फाइव पी प्लस क्यू, अब इसको आगे सॉल्व आउट करते हैं, लेट्स सॉल्व आउट फर्दर. फिर फाइव पी प्लस क्यू बचा है तो पी अपॉन क्यू रख लेंगे, P upon Q five upon one, P की वैल्यू फाइव आ गई है, क्यू की वैल्यू वन आई है, फाइव अपॉन वन रेशियो निकालना था तो फाइव रेशियो वन आपका आंसर आ गया, फाइव रेशियो वन आपका आंसर आ गया। और अगर हम इसको दूसरे फॉर्मूले से सॉल्व करते, दूसरा फॉर्मूला इसको सॉल्व करने का क्या हो सकता था कि फोर्टी परसेंट को हम, जैसे अगर हम इसको ऐसे ही सॉल्व करते इतनी इक्वेशन मान के, तो हम फोर्टी को इधर पहुँचाते डिवाइड में, फिर भी हमारे पास टू अपॉन थ्री आता। पी को हम इधर लाते पी पी कट जाता, क्यू को हम इधर लाते क्यू क्यू कट जाता। बट बच्चों हमें तो रेशियो चाहिए था ना, we have to find P ratio Q. तो पी रेशियो क्यू निकालने के लिए हमारा ये फॉर्मूला, ये मेथड काम नहीं करता, इस वजह से हमने इसको दूसरे मेथड से सॉल्व करने की कोशिश करी। Let's move to question number eight. Question number eight है, अगर x प्लस फाइव वाई आपका फाइव है, अगर x प्लस वाई आपका फाइव है, एक्स वाई एटीन है, तो एक्स क्यूब और वाई क्यूब कितना होगा? x प्लस वाई फाइव है, एक्स वाई एटीन है, तो एक्स क्यूब और वाई क्यूब कितना होगा? देखिए x plus y plus x y cube is equals to five cube is equals to five cube. अब मैंने ये कैसे लिखा, how can I write that? देखिए अगर हम इसको सॉल्व करते हैं, इनको अगर हम इन दोनों को एक साथ रखते हैं, इन दोनों को सॉल्व करते हैं, इस इक्वेशन को ही सॉल्व करते हैं, तो हमारे पास कुछ इस तरह की इक्वेशन बैठ जाएगी। We will get a equation like this. So हमारे पास जब हम इन तीनों का क्यूब लेंगे, आपका एक फॉर्मूला मान लीजिए आप, आपने इन तीनों का क्यूब लेंगे आप, आपके पास आएगा x cube plus y cube plus three x y, और यहाँ पे एक्स वाई अकेले में भी रहेगा, क्योंकि आप एक्स वाई का अब आप क्यूब कैसे कर सकते हैं बच्चों? एक्स वाई का अगर हमें क्यूब करना होगा, how can we do that? हमें इस पूरे का क्यूब करना है, हमने इसे क्या मान लिया, A B plus A B, okay. तो इस फॉर्मूले से जब हम इसका क्यूब करेंगे तो हमारे पास आएगा x cube plus y cube plus three x y plus x plus into x plus y, one twenty five आ रहा है। X cube y cube plus three into eighteen into five. अब मैंने ये कैसे करा, देखिए एक्स वाई की वैल्यू गिवन थी eighteen, x plus five y क्या थे, एक्स प्लस फाइव वाई थी हमारे फाइव, तो इंटू फाइव रख दिया। टू सेवेंटी आया, टू सेवेंटी इधर भेजा माइनस में, माइनस फोर्टी फाइव आया। एक्स क्यूब और वाई क्यूब आपका माइनस फोर्टी फाइव आ गया, एक्स क्यूब और वाई क्यूब आपका माइनस फोर्टी फाइव आ गया। सो इजी, एक बार और देख लीजिए आप, सिंपली बता देती हूँ जल्दी जल्दी। इन तीनों का हमने क्यूब करा, इन तीनों का, इन दोनों का हमने क्यूब करा, इन दोनों का हमने क्यूब क्यों करा भाई, इन दोनों का हमने क्यूब इसलिए करा क्योंकि यहाँ पे हमें क्यूब निकालना था। और x प्लस वाई का अगर हमको होल क्यूब करते हैं तो हमारे पास आता है, जैसे a प्लस बी का अगर हम होल क्यूब करते हैं तो हम क्या करते हैं, a square plus b square plus two a b. और अब हमें स्क्वायर करते हैं, अगर अब हमें यहाँ क्यूब करना था तो हम क्या लिखेंगे, a cube plus b cube plus three a b. So x cube plus y cube plus three x y, और एक्स वाई का क्यूब करेंगे तो वो एक्स वाई रहेगा, ठीक है। एक्स प्लस वाई की वैल्यू दे रखी थी हमें इन्होंने, एक्स प्लस वाई की वैल्यू थी फाइव, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू पुट कर दी, एक्स वाई की वैल्यू थी एटीन, इंटू थ्री करा, हमारे पास टू सेवेंटी आया, टू सेवेंटी यहाँ पहुँचाया, एक्स क्यूब और वाई क्यूब हमारे पास माइनस फोर्टी फाइव निकल के आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ वन, ये कह रहा है ए प्लस बी अगर आपका टेन है, ए प्लस बी अगर आपका टेन है, a square plus b square अगर आपका सिक्सटी एट है, तो a cube plus b cube आपका कितना होगा, a cube plus b cube आपका कितना होगा। सो देखिए इसको कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं? हमने लेट कर लिया ए हमारा एट है और बी हमारा टू है। हमने कैसे ये लेट किया देखें, एट में ऐसा क्या प्लस, ये वाला क्वेश्चन आप इस मेथड से कर सकते थे, इस मेथड से आप इसको कर सकते थे, बट ये पॉसिबल नहीं होता ज़्यादा क्योंकि इसमें यहाँ इंटू में था, इसमें यहाँ प्लस में है दोनों तरफ, इस वजह से पॉसिबल नहीं हो पाता। देखिए ए प्लस बी को हमने, ए प्लस बी हमें टेन दे रहे हैं, तो ए अगर हमारा नाइन होता और बी हमारा वन होता तो नाइन प्लस वन टेन मिल रहा था। यहाँ रखते हैं नाइन नाइन ज़ा, वो नाइन का स्क्वायर होता, क्या होता, और नाइन का स्क्वायर प्लस अगर हम वन का स्क्वायर करते तो हमारे पास सिक्सटी एट नहीं आता। नाइन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर करते सिक्सटी एट नहीं आता, नाइन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर करते तो हमारे पास क्या आता, एटी टू आता, क्योंकि नाइन का स्क्वायर एटी वन होता है। अब यहाँ कुछ और डिजिट पुट करते हैं, यहाँ एट और टू पुट करते हैं, एट और टू टेन होते हैं, एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर, टू का स्क्वायर होता है four, sixty four plus four sixty eight, तो मतलब एट और टू हमारी वैल्यू करेक्ट है। गिवन है ए प्लस बी टेन है, A square plus B square sixty eight है, तो एट प्लस टू टेन आ गया, eight square plus two square sixty eight आ गया। तो A cube plus B cube find करना है, एक eight cube plus two cube रख देंगे, आंसर आ जाएगा पाँच सौ बीस। इसकी कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं हो सकती थी, so I have solve it out with a simple method. Last question, sin आपको गिवन है, सिन की वैल्यू 45 डिग्री प्लस ए और माइनस कॉस की वैल्यू हमें गिवन है 45 डिग्री माइनस ए। अब हम जानते हैं sin 90 degree minus eight is equals to cos theta, sin 90 degree minus eight is equals to what, cos theta. So हम क्या करते हैं, ये जो 90 डिग्री है इसको हम माइनस में रख देते हैं इसके साथ, तो sin 90 degree minus 45 degree minus A, sin 90 degree minus 45 degree minus A हमने ये कैसे करा बच्चों, ये हमें गिवन था कि सिन की वैल्यू इतनी होती है, तो हम क्या करते हैं 90 डिग्री कॉस थीटा के इक्वल होता है, कॉस ये है तो कॉस का ये सारा यहाँ पुट कर लिया हमने, हम्म, कॉस का ये यहाँ पुट कर लिया, 90 डिग्री से इसको माइनस कर दिया, माइनस माइनस हम कॉस के 45 डिग्री माइनस ए, 45 डिग्री माइनस ए, कॉस का 45 डिग्री माइनस ए इस कॉस का 45 डिग्री माइनस ए से कट गया, इस कॉस का 45 डिग्री माइनस ए से कट गया। मैम कैसे कटा, देखिए अब ये जो वैल्यू आई हमारी, ये आई थीटा वैल्यू, ये आई हमारी थीटा वैल्यू। कॉस थीटा हमें क्या गिवन है 45 डिग्री माइनस ए, और हम जानते हैं सिन 90 डिग्री हमारा आ, किसके इक्वल होता है कॉस थीटा के, तो हम रख देंगे sin 90 degree minus cos theta, cos theta था 45 डिग्री माइनस ए, अब माइनस में था कॉस थीटा, ओके सो अब इसको सॉल्व आउट करेंगे, हमारे पास आएगा माइनस, इस हमारे पास आएगा इसको सॉल्व आउट करने के बाद सिन 90 डिग्री, या अगर हम इसको और सॉल्व आउट करते फर्दर तो हमारे पास आता sin 45 degree minus A. अभी जो sin 45 degree minus A हमारे पास आता, ये हमारा यहाँ पे अब कॉस आ जाता, सॉरी आपका कॉस, ये जो आपका cos 45 degree minus A आता है ये इसके इक्वल होता, तो हमने cos 45 degree minus A लिख दिया, minus cos 45 degree minus A था, दोनों कट गए, जीरो आंसर आया।
ये नोट आपको याद रखना है कि सिन 90 डिग्री माइनस थीटा, ये सॉरी आपका थीटा है, इट्स योर थीटा, किसके इक्वल होता है, कॉस थीटा के, कॉस थीटा के। सो सिन, अ, 90 डिग्री माइनस आपको कॉस थीटा गिवन था, थीटा हमने लिख लिया जो है हमें थीटा गिवन था कॉस का, माइनस में कॉस थीटा लिखा और हमारा आंसर सॉल्व आउट हो गया। सो आई होप आपको ये सारे टेंथ के टेन क्वेश्चन समझ आएंगे जो आपके हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you, thanks a lot.